हाय, मुझसे ना अभी रिसेंटली मेरे यूट्यूब कमेंट में एक क्वेश्चन आया था कि हेड एंड नेक कैंसर के किस सब टाइप में सर्जरी होती है, किस सब टाइप में सिर्फ कीमोथेरेपी एंड रेडियोथेरेपी का रोल है। और ये क्वेश्चन सच में बहुत ही अच्छा क्वेश्चन कहूँगी मैं, क्योंकि ये हर एक को डाउट रहता है कि किस में सर्जरी हो सकती है, किसको हम सिर्फ कीमोथेरेपी एंड रेडियोथेरेपी से ट्रीट कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक मैं बहुत ही बेसिक प्रिंसिपल समझाना चाहती हूँ कि एक तो पहली बात कि हेड एंड नेक कैंसर में, यानी कि हेड एंड नेक कैंसर यानी कि मुंह, ये हिस्सा पूरा मुंह के अंदर पूरा एंड ये जो गांठें होती हैं, हेड एंड नेक कैंसर में सर्जरी का बहुत बड़ा रोल होता है। बट उन कैंसर्स में जिसमें बहुत ही अर्ली स्टेज में बीमारी हो, अगर वही stage four head and neck cancer होगा तो उसमें सर्जरी का कोई रोल नहीं है। एंड सेकंड, अब क्वेश्चन आता है कोई हेड एंड नेक में तो दस सब टाइप हो गए, जैसे कि फॉर एग्जांपल चीक हो गया, जीभ हो गया एंड गांठें हो गई। जीभ को भी हमने दो हिस्से में हम डिवाइड करते हैं, आगे का टू थर्ड और पीछे का वन थर्ड, जिसे हम लेटरल और anterior border of the tongue बोलते हैं एंड बेस ऑफ टंग बोलते हैं। साथ में मुंह के अंदर अगर आप मुंह खोल के देखेंगे तो बहुत सारी और भी स्ट्रक्चर्स आपको दिखेंगे, लाइक यूबुला एंड बहुत ही अंदर की तरफ टॉन्सिल, जिन्हें हम बोलते हैं बेस ऑफ टंग हो गया, यूबुला हो गया, तालू हो गया एंड ये वाली जो हड्डी के नीचे का जो एरिया होता है अंदर की तरफ से उसे हम मैक्सिला बोलते हैं। नाक के पीछे का एरिया नेजोफेरिंग्स हो गया, मुंह के पीछे जो पूरा फेरिंजल वॉल होता है वो हो गया, मतलब नेजोफेरिंग्स, ओरोफेरिंग्स एंड लैरिंग्स ये वाला पार्ट हो गया, लैरिंग्स जैसे ये हो गया। तो बहुत सारे सब टाइप होते हैं। तो बेसिकली एक प्रिंसिपल है कि जो इजीली विजिबल ट्यूमर्स होते हैं जिन्हें कट करके रिमूव करना इजी होता है, पेशेंट की क्वालिटी ऑफ लाइफ में ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होता है, उनका सर्जरी प्रेफर किया जाता है। बट कुछ कैंसर्स ऐसे होते हैं जिनको निकालना बहुत डिफ़िकल्ट होता है या उनके निकालने से पेशेंट की क्वालिटी ऑफ लाइफ पे बहुत फ़र्क पड़ता है, तो उन कैंसर्स को हम कीमोथेरेपी और रेडियोथेरेपी से ट्रीट करते हैं। सो, बहुत ही बेसिक बेसिक अगर मैं एग्जांपल्स दूं आपको तो हेड एंड नेक कैंसर में किस कैंसर में सर्जरी का बहुत बड़ा रोल है? आपके गाल वाले कैंसर में, चीक, ये अंदर की तरफ म्यूकोसा, बक्कल म्यूकोसा में, लिप में, नोज़ एंड मुंह के अंदर अगर मैं बात करूं जीभ, जीभ में सर्जरी का बहुत बड़ा रोल है, इसमें बहुत बड़ा रोल है। लेकिन अगर आ, आ, जैसे लैरिंग्स की अगर मैं बात करूं तो अर्ली स्टेज में कीमोथेरेपी रेडियोथेरेपी का रोल है, बट अगर एडवांस है तो सर्जरी के बाद कीमोथेरेपी रेडियोथेरेपी दी जाती है। कुछ ऐसी स्ट्रक्चर्स जिसमें सर्जरी करके निकालना बहुत मुश्किल है, नेजोफेरिंग्स जैसे हो गया या बेस ऑफ स्कल का कोई ट्यूमर हो गया, जिनको डिसेक्ट करने में बहुत कोमॉर्बिडिटी है, आप इजीली रिमूव नहीं कर सकते या रिमूव करेंगे तो कहीं ना कहीं पेशेंट की एनाटमी बहुत बहुत ज़्यादा हैम्पर होगी एंड क्वालिटी ऑफ लाइफ पे बहुत इम्पैक्ट पड़ेगा। तो ऐसे ऐसे स्टेज में एंड ऐसी डायग्नोसिस में सर्जरी का रोल नहीं होता। ऐसी सिचुएशन में chemotherapy along with the radiotherapy prefer किया जाता है, मतलब रेडियोथेरेपी का मेन रोल होता है। अब हम बात करते हैं रोबोटिक सर्जरी का कितना बड़ा रोल है। रोबोटिक सर्जरी के लिए आजकल बहुत ज़्यादा लोग पूछने लगे हैं। तो बहुत ही सिंपल सा प्रिंसिपल है, हेड एंड नेक कैंसर के हर कैंसर में रोबोटिक सर्जरी का रोल नहीं है। रोबोटिक सर्जरी के कुछ पर्टिकुलर इंडिकेशन होते हैं कि कहाँ पे रोबोटिक सर्जरी करानी चाहिए, कहाँ नहीं करानी चाहिए। ये नहीं कि कोई भी कैंसर है रोबोटिक सर्जरी करा लो, रोबोट के नाम पे मतलब लोग कुछ भी कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं है। उसका एक पर्टिकुलर इंडिकेशन होता है कि किस सिचुएशन में रोबोटिक सर्जरी का रोल है। फॉर एग्जांपल अगर मैं बोलूँ कि जीभ का कैंसर है, यानी कि जीभ के पिछले हिस्से का, जिसे हम बेस ऑफ टंग बोलते हैं, वहाँ का कैंसर है, बहुत बड़ा कैंसर है एंड दोनों तरफ गांठें हैं, तो ऐसी सिचुएशन में रोबोटिक सर्जरी का कोई रोल नहीं है, क्योंकि आप कितना भी रोबोटिक सर्जरी करा लें, रेडिएशन एंड कीमो फिर भी लगाना ही पड़ेगा। एंड पेशेंट की जो कंडीशन होती है वो इतनी ख़राब हो जाती है कि वो पेशेंट फिर डेफिनेटिव जो रेडिएशन ट्रीटमेंट एंड कीमोथेरेपी है वो भी टॉलरेट नहीं कर पाते हैं। तो मतलब ऐसी सिचुएशन जिसमें हमें लग रहा है कि आप सर्जरी करके पूरी तरह से ट्यूमर को रिमूव नहीं कर सकते हैं, या बहुत लार्ज डिजीज़ वॉल्यूम है, बहुत ज़्यादा डिजीज़ है, मतलब टीबी है, मल्टीपल एन है, एन मतलब नोड्स, टी बहुत बड़ा हुआ है ट्यूमर, तो ऐसी सिचुएशन में सर्जरी का भी रोल नहीं है, चाहे वो रोबोटिक हो चाहे वो ओपन हो। तो सोच समझ के डिसीज़न लेने चाहिए। एंड इसमें सर्जन्स खुद ही बता देते हैं कि हाँ किसमें हम सर्जरी करके कम्प्लीटली निगेटिव मार्जिन के साथ बीमारी को ख़त्म कर सकते हैं, किसमें नहीं कर सकते हैं। एंड रही और भी बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की बात, लाइक अगर रेडिएशन है तो कितना देना होता है, क्या साइड इफ़ेक्ट आते हैं, कैसे दिया जाता है, इसमें मैं ऑलरेडी मैं बहुत सारे वीडियोस बना चुकी हूँ। प्लीज़ मेरे चैनल पे जाइए, सारा वीडियोस को स्क्रॉल करिए, इसमें बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव कंटेंट मिलेंगे। जब भी हेड एंड नेक कैंसर की सर्जरी होती है या रेडियोथेरेपी कीमोथेरेपी होती है तो एक माउथ ओपनिंग एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है। आपने देखा होगा मैक्सिमम पेशेंट ट्रिस्मस की कंप्लेंट करते हैं, लॉक जॉ की कंप्लेंट करते हैं, तो वो ना हो उसके लिए मैंने एक अलग से बहुत ही डिटेल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाया हुआ है कि आपको कौन सी एक्सरसाइजेस करनी है, कैसे करनी है, कब तक करनी है, वो ज़रूर देखिए। तो आ, बहुत सारा ऐसा कंटेंट है जो आप जाएंगे पेज पे तो आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी।
बाकी मैं और भी कैंसर से रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस डालती रहूँगी। एंड अगर किसी को कुछ डाउट है, किसी को कुछ पूछना है या फिर आप चाहते हैं कि इस पर कुछ और वीडियोस बने तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर करिए। मैं कोशिश करूँगी उन टॉपिक पे वीडियोस बनाने का। अगर वो मेरा स्पेशलाइजेशन का टॉपिक है तो वो तो मैं कवर करूँगी ही, अगर वो मेरा नहीं भी है तब वो जिस जिस डॉक्टर का स्पेशलाइजेशन का है मैं उन डॉक्टर के साथ मिलकर वो वीडियो बनाऊंगी। And thank you so much for watching this video. Please like, comment and subscribe my channel. Thank you so much for your love. And uh, सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है, जैसे कि मैं हमेशा बोलती हूँ, कैंसर का क्योर कैंसर का अवेयरनेस है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन गैदर करिए, अवेयर रहिए एंड uh, इसी तरह से अपना प्यार बनाए रखिए। Thank you so much.
Thank you so much for watching this video. Hope so ये आपको पसंद आए and please like, comment and share my video and subscribe. Thank you so much.